मेरे प्यारे साथियों नमस्कार। आज की वीडियो में Rajasthan जीके के 25 बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न लेके आए और ये सभी प्रश्न एग्जाम की दृष्टि से वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। आप लोग वीडियो को शुरू से अंत तक देखिएगा। साथ ही रोजाना Rajasthan जीके के ऐसे important question पाना चाहते हैं चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। आपको डेली Rajasthan जीके के ऐसे important question के वीडियो मिलते रहेंगे। पहला क्वेश्चन आपके सामने, Rajasthan राज्य में किस तिथि के पश्चात विद्युत उत्पादन क्षेत्र में निजी भागीदारी को प्रारंभ कर दिया गया था? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि Rajasthan के अंदर जो विद्युत क्षेत्र है उसको निजी भागीदारी के रूप में कब प्रारंभ किया गया था? जल्दी से आप लोग आंसर कमेंट में बताइएगा। तो विद्युत को निजी क्षेत्र में किया गया था 1991 के अंदर, ऑप्शन डी इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर टू की बात करें, Rajasthan की पहली सौर ऊर्जा नीति कब जारी की गई? Rajasthan की प्रथम सौर ऊर्जा नीति जो है कब और किस सन के अंदर जारी की गई थी? एग्जाम में यह प्रश्न पूछा जा चुका है। तो 19 अप्रैल 2011 के अंदर, ऑप्शन सी इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर थ्री की बात करें, Rajasthan सरकार की दूसरी गैस आधारित परियोजना कौन सी है? Rajasthan सरकार की दूसरी गैस पे आधारित परियोजना कौन सी है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, आप लोग जल्दी से आंसर कमेंट में बताइएगा। तो Rajasthan की दूसरी गैस आधारित परियोजना Dholpur gas combined cycle power plant है, ऑप्शन ए इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर फोर की बात करें, Rajasthan में जल विद्युत शक्ति के विकास में सर्वाधिक बाधक तत्व कौन सा है? Rajasthan में जल विद्युत शक्ति के विकास में सबसे ज़्यादा बाधक तत्व कौन सा है? तो सही उत्तर रहेगा मौसमी वर्षा, ऑप्शन डी हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर फाइव की बात करें, निम्न में से जयपुर नगर की स्थापना की जानकारी किस ग्रंथ से मिलती है? एग्जाम में प्रश्न पूछा गया, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, आप लोग उत्तर जरूर दीजिएगा और वीडियो के अंत ईमानदारी से बताइएगा कि 25 में से आपके कितने सही हुए, इससे आपकी प्रैक्टिस ही हो जाएगी और आपको पता लग जाएगा कि आपकी तैयारी कैसी। आप लोग हर एक क्वेश्चन का आंसर जरूर कॉमेंट में दीजिएगा। तो जयपुर नगर की जो स्थापना है वो बुद्धि विलास ग्रंथ में मिलती है, ऑप्शन बी इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स की बात करें, Rajasthan एकीकरण का श्रेय किसे दिया जाता है? Rajasthan एकीकरण का जो श्रेय है वो किसे दिया जाता है? सरदार पटेल को, ऑप्शन बी हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर सेवन की बात करें, Rajasthan एकीकरण से पूर्व गंगानगर किस रियासत का भाग था? Rajasthan का जो एकीकरण हुआ था उससे पहले गंगानगर जो है किस रियासत का एक भाग था जो कि सीकर का था, ऑप्शन डी हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर एट की बात करें, राज्य में सबसे कम जनसंख्या घनत्व वाला जिला। Rajasthan राज्य में सबसे कम जनसंख्या घनत्व वाला जिला है जो कि जैसलमेर है, ऑप्शन बी हमारा उत्तर रहेगा।
क्वेश्चन नंबर नाइन की बात करें, कितनी देसी रियासतों के एकीकरण से Rajasthan राज्य का निर्माण हुआ था? कितनी देसी रियासतों के एकीकरण से Rajasthan का जो निर्माण हुआ था हुआ था 19 देसी रियासतों को शामिल करने के बाद में। ऑप्शन डी हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर टेन की बात करें, Rajasthan निर्माण के प्रथम चरण में मत्स्य संघ नाम रखने का सुझाव किसने दिया था? Rajasthan निर्माण के पहले चरण में मत्स्य संघ नाम रखने का जो सुझाव वो किसने दिया था? के एम मुंशी ने। ऑप्शन बी हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर ग्यारह की बात करें, Rajasthan एकीकरण के कौन से चरण में जयपुर व जोधपुर रियासत शामिल हुई थी? Rajasthan एकीकरण के दौरान किस चरण में जयपुर व जोधपुर रियासत को शामिल किया गया था? एग्जाम में प्रश्न पूछा जा चुका है और वीडियो के अंत में आप सभी से एक मोस्ट important question पूछा जाएगा, उसका भी आप लोग उत्तर जरूर दीजिएगा। देखते कितने बच्चे सही उत्तर दे पाते हैं। तो Rajasthan एकीकरण में जो है जयपुर और जोधपुर को शामिल किया गया था चौथे चरण के अंदर। ऑप्शन सी इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर बारह की बात करें, सन उन्नीस सौ उनतीस में मांग किसको रूस में आयोजित भारत महोत्सव में अपनी प्रस्तुति देने वाली जोधपुर की मांड गायिका कौन थी? बहुत अच्छा क्वेश्चन एग्जाम में प्रश्न पूछा गया है कि उन्नीस सौ उनतीस के अंदर रूस के अंदर जो है भारत महोत्सव हुआ था, उसके अंदर एक जोधपुर की मांड गायिका थी जिन्होंने अपनी प्रस्तुति पेश की थी, वो थी गौरी बाई। ऑप्शन बी इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर तेरह की बात करें, निम्न में से कुंभकालीन रणकपुर लेख में बूंदी का क्या नाम मिलता है? बहुत अच्छा क्वेश्चन है कि कुंभकालीन रणकपुर लेख के अंदर बूंदी का जो नाम है वो वहाँ पे क्या नाम लिखा गया है? तो वृंदावली उसका नाम है। ऑप्शन सी इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर चौदह की बात करें, निम्न में से किस में राणा हमीर को विषम घाटी पंचानन की संज्ञा दी गई है? किसके अंदर राणा हमीर को विषम घाटी पंचानन की संज्ञा दी गई है? तो विजय स्तंभ के अंदर। ऑप्शन बी इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर पंद्रह की बात करें, निम्न में से बसंतगढ़ का शिलालेख किससे संबंधित है? चावड़ा, चौहान, सोलंकी या राठौड़? जल्दी से आप लोग आंसर बताइएगा। बसंतगढ़ का शिलालेख जो है चावड़ा से संबंधित है। ऑप्शन ए हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर सोलह की बात करें, Rajasthan का एकीकरण कितने चरणों में संपन्न हुआ था? Rajasthan का जो एकीकरण है वो कितने चरणों में संपन्न हुआ था? तो सात चरणों के अंदर संपन्न किया गया था। ऑप्शन बी इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर सत्रह की बात करें, Rajasthan का एकीकरण कब संपन्न हुआ? देखिए एकीकरण से जुड़े हुए एग्जाम में हर बार प्रश्न बनते हैं, आप लोग इस एकीकरण टॉपिक को अच्छे से कवर कर लीजिएगा। Rajasthan का एकीकरण जो कि संपन्न हुआ था एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को। ऑप्शन बी इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह की बात करें, Rajasthan राज्य के एकीकरण के दौर में सिरोही को Rajasthan में कब शामिल किया गया? हमने बात की थी जयपुर की, जोधपुर की। अभी हम बात करें कि जो एकीकरण हुआ था वो जो है उसके अंदर सिरोही को कौन से चरण में शामिल किया गया? तो छठे चरण के अंदर सिरोही को शामिल किया गया था। ऑप्शन बी इसका सही उत्तर रहेगा।
हम बात करेंगे क्वेश्चन नंबर 19 की, निम्न में से मत्स्य संघ की राजधानी कहाँ थी? मत्स्य संघ की जो राजधानी है वो कहाँ पे थी? तो ये अलवर के अंदर थी। ऑप्शन डी इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर 20 की बात करें, आबू और दिलवाड़ा तहसीलों का Rajasthan में विलय एकीकरण के किस चरण में हुआ था? आबू और दिलवाड़ा तहसीलों का जो विलय है, जो Rajasthan के अंदर विलय किया गया था, वो एकीकरण के कौन से चरण में किया गया? तो सातवें चरण के अंदर। ऑप्शन सी इसका सही उत्तर रहेगा, सातवें या आखिरी चरण के अंदर। क्वेश्चन नंबर 21 की बात करें, निम्न में से अपराजित शिलालेख की प्राप्ति कहाँ से हुई थी? अपराजित शिलालेख की जो प्राप्ति वो कहाँ से हुई थी? नागदा से। नागदा कहाँ पे हम बात करते हैं नागदा की, कई बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है। तो अपराजित शिलालेख की जो प्राप्ति हुई है वो नागदा से हुई है, उदयपुर से हुई है। ऑप्शन सी इसका सही उत्तर रहेगा, जहाँ पे सास बहू का मंदिर है। क्वेश्चन नंबर 22 की बात करें, निम्न में से राय सिंह की प्रशस्ति जो है पंद्रह सौ तिरानवे ईस्वी का रचयिता कौन है? राय सिंह की प्रशस्ति जो पंद्रह सौ तिरानवे ईस्वी के रचयिता है जैन मुनि जेता। ऑप्शन डी इसका सही उत्तर रहेगा। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 23 की, आठवीं शताब्दी का मानमोरी लेख किसे प्राप्त हुआ था? आठवीं शताब्दी का मानमोरी लेख जो है कर्नल जेम्स टॉड को। ऑप्शन डी इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर 24 की बात करते हैं, Rajasthan के किस अभिलेख से चार प्रमुख वर्णों के विभाजन की जानकारी प्राप्त होती है? Rajasthan के किस अभिलेख से चार प्रमुख वर्णों के विभाजन की जानकारी प्राप्त होती है? ओसियां लेख से नौ सौ छप्पन ईस्वी। ऑप्शन सी इसका सही उत्तर है। क्वेश्चन नंबर 25 की बात करें, अकबर की चित्तौड़ विजय के उपरांत चलाए गए सिक्कों को क्या कहा गया? अकबर की चित्तौड़ विजय के बाद में जब चित्तौड़ उन्होंने जीता था, उसके उस समय या उस जीत के उत्सव पे उन्होंने जो सिक्के चलाए थे उन्हें क्या कहा जाता है? सिक्का एलची। ऑप्शन सी इसका सही उत्तर रहेगा। चलिए दोस्तों बात करते हैं आज का मोस्ट important question आप सभी के सामने। इसका आंसर आप लोग कमेंट में हमें ज़रूर बताएं। अगर आपको उत्तर नहीं पता है तो भी आप लोग कोशिश ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। Rajasthan के अबुल फजल के नाम से विख्यात इतिहासविद मुहणोत नैन्सी की जन्मस्थली कहाँ है? Rajasthan के अबुल फजल के नाम से विख्यात इतिहासविद मुहणोत नैन्सी की जो जन्मस्थली है वो किस जगह पे है? सही उत्तर आप लोग कमेंट में ज़रूर बताएं। और अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आता है वीडियो को लाइक कीजिएगा। और डेली ऐसे ही important question पाने के लिए Rajasthan GK के हर एक important question पाने के लिए आज ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना और पास में जो घंटी बनी है उसको ज़रूर दबा लेना। और ये भी बताया गया कि 25 में से यहाँ पे कितने से भी ईमानदारी से कमेंट कीजिएगा। किसी भी क्वेश्चन को लेकर कभी डाउट हो या राय या सुझाव देना आप लोग कमेंट जरूर कीजिएगा। And thank you and best of luck, bye bye.